हेलो दोस्तों, मैं हूं सागर, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sagarbinge में। आज मैं हिंदी का दूसरा पार्ट लेकर आया हूं। अगर आपने इससे पहले हिंदी का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाकर देख लेना। चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन के साथ। आज का पहला क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? हमारे चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, 11 जून, 14 सितंबर, 28 सितंबर या 10 अक्टूबर। चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अगर हम हिंदी दिवस की बात करें तो यह 14 सितंबर को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? ऑप्शंस दिए हुए हैं हमारे बा, हा, जा, शा। चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। और आपका जो भी स्कोर बने उसको कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करना। अगर हम क्वेश्चन नंबर दो के ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो हमारा जो बा है ये सघोष वर्ण हो जाएगा, हा भी हमारा सघोष वर्ण हो जाएगा और जा भी हमारा सघोष वर्ण हो जाएगा। ऑप्शन बचता है हमारा शाह, यानी कि जो ऑप्शन नंबर डी है सा, वो हमारा अघोष वर्ण हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था? मथुरा में, राजापुर में, काशी में या प्रयाग में? चलिए बताइएगा कि तुलसीदास का जन्म कहाँ हुआ था। बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर जो भी ऑप्शन नंबर बी यानी कि राजापुर दे रहा है वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तुलसीदास का जन्म राजापुर में हुआ था। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है सदैव का विलोम शब्द क्या है? सदैव का विलोम शब्द क्या है? ऑप्शन दिए हुए हैं हमारे बिरज, बिरत, बिरद और बिरल। चलिए बताइएगा इन चार ऑप्शन में से क्या सही हो जाएगा। अगर हम इसके ऑप्शंस की बात करें तो बिरज का यहाँ पर विलोम शब्द रज हो जाएगा, बिरत का विलोम शब्द निरत हो जाएगा और बिरल का विलोम शब्द सुलभ हो जाएगा। ऑप्शन बचता है हमारा शी यानी कि बिरद, यह सदैव का विलोम शब्द हो जाएगा। चलिए बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा पांचवा क्वेश्चन हमसे कह रहा है जंगल में लगने वाली आग, फिर दिया हुआ है डैश, एक शब्द के क्रम में सही विकल्प चुनिए। जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं? चलिए बताइएगा अनल, जठरा, जठरानल, दावानल या बड़वानल। चलिए बताइएगा इन चार ऑप्शन में से जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं। अगर हम इसके ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो अनल आग को कहते हैं, जठरानल पेट में लगने वाली आग को कहते हैं, बड़वानल समुद्र में लगने वाली आग को कहते हैं। ऑप्शन बचता है हमारा दावानल, यह हमारा जंगल में लगने वाली आग हो जाती है, इसको हम जंगल में लगने वाली आग कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, दावानल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है सभा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? सभा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? सम्मिलित बैठक, महावर्तन परिषद। चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अगर हम इसके ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो सम्मिलित का मतलब होता है शामिल होना और सभा का मतलब बैठक, महावर्तन परिषद, ये सभी पर्यायवाची सभा के हो जाते हैं। यानी कि जो सभा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारा सम्मिलित।
यानी कि सिक्स का राइट आंसर हमारा सम्मिलित हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अपना अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा केसरी का पर्यायवाची है? निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा केसरी का पर्यायवाची है? चलिए ऑप्शंस देख लेते हैं, मृगेंद्र, तुरंग, भुजंग, अनंग। चलिए बताइएगा केसरी का पर्यायवाची कौन सा है? यहाँ पर केसरी का पर्यायवाची मृगेंद्र हो जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा के, केसरी का पर्यायवाची है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, मृगेंद्र। अगर हम इसके अदर ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो तुरंग का पर्यायवाची घोड़ा हो जाएगा, भुजंग का पर्यायवाची सर्प हो जाएगा, अनंग का पर्यायवाची कामदेव हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है पर्यायवाची शब्द का अर्थ है। पर्यायवाची शब्द का अर्थ है। चलिए ऑप्शंस दिए हुए हमारे विलोमवाची, प्रतिविलोमवाची, समानाभास या समानार्थी। चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। और आपका जो भी स्कोर बने उसे comment बॉक्स में जरूर शेयर करना। क्वेश्चन नंबर आठ का जो भी राइट आंसर समानार्थी दे रहा है वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। पर्यायवाची शब्द का अर्थ है समानार्थी, क्योंकि पर्यायवाची वे शब्द होते हैं जिनके अर्थों में समानता होती है। शब्द तो भिन्न भिन्न होंगे लेकिन उनके जो अर्थ होंगे शब्दों के वो बिल्कुल सेम होंगे, इसीलिए पर्यायवाची शब्द जो है ना समानार्थी शब्द कहलाते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा रस बीभत्स का विरोधी है? निम्नलिखित में से कौन सा रस बीभत्स का विरोधी है? श्रृंगार रस, भयानक रस, वीर रस या करुण रस? चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर जो भी ऑप्शन नंबर ए यानी कि श्रृंगार दे रहा है वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रस बीभत्स का विरोधी है? ऑप्शन नंबर ए यानी कि श्रृंगार, क्योंकि बीभत्स का अर्थ होता है घृणा और श्रृंगार का अर्थ होता है रति या प्रेम, इसीलिए यहाँ पर बीभत्स का विरोधी श्रृंगार हो जाएगा। इसके अदर ऑप्शंस की बात कर लेते हैं। भयानक का अर्थ होता है भय, वीर का अर्थ होता है उत्साह और करुण का अर्थ होता है शोक। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। गंगा जल शब्द में कौन सा समास है? गंगा जल शब्द में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास या कर्मधारय समास? चलिए बताइएगा गंगा जल शब्द में कौन सा समास है। अगर हम यहाँ पर गंगा जल शब्द का समास विग्रह करें तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा गंगा का जल, यानी कि गंगा जल का समास विग्रह करने पर होता है हो जाएगा हमारा गंगा का जल, अर्थात इसका मतलब है कि यहाँ पर हमारा तत्पुरुष समास हो जाएगा। अब ये तत्पुरुष समास क्यों होगा? क्योंकि जब दोनों पदों यानी कि गंगा और जल के बीच का कारक यानी कि इनके जो समास विग्रह हम करेंगे, गंगा जल का हम समास विग्रह करेंगे तो हो जाएगा गंगा का जल, इन दोनों पदों के जो बीच का कारक है हमारा का, वह लुप्त हो जाता है। तो यहाँ पर जब कारक लुप्त हो जाता है तो वहाँ पर हमारा तत्पुरुष समास हो जाता है। इसीलिए गंगा जल शब्द में कौन सा समास हो जाएगा हमारा तत्पुरुष समास। गंगा का जल, इसमें से का निकाल दीजिए तो हमारा बचेगा गंगा जल, तो जिसमें हमारा कारक चिन्ह लुप्त हो जाता है वो वहाँ पर हमारा तत्पुरुष समास हो जाता है।
चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है, परमानंद में समास है, परमानंद में समास है। ऑप्शंस दिए हुए हमारे द्वंद्व, कर्मधारय, अव्ययी भाव, तत्पुरुष। चलिए बताइएगा परमानंद में कौन सा समास हो जाएगा हमारा। अगर हम यहाँ पर परमानंद का समास विग्रह करें तो हो जाएगा परम है जो आनंद, यानी कि परमानंद का समास विग्रह हमारा होता है परम है जो आनंद, यानी कि यहाँ पर हमारा कर्मधारय समास हो जाएगा। परमानंद में कौन सा समास हो जाएगा? कर्मधारय। अब ये क्यों होगा? क्योंकि इसी समास का विग्रह करने पर जब के समान या है जो आता है तो वहाँ पर हमारा कर्मधारय समास हो जाता है। अब जैसे कि परमानंद का हम समास विग्रह करते हैं तो यहाँ पर आता है परम है जो, है जो, यहाँ पर है जो आया है तो इसका मतलब यहाँ पर कर्मधारय समास हो जाएगा। जब के समान या है जो आता है तो वहाँ पर हमारा कर्मधारय समास हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है, तीन बेर खाती थी वो, तीन बेर खाती है, तीन बेर खाती थी वो, तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है? श्लेष, अनुप्रास, यमक, अन्योक्ति। चलिए बताइएगा इसमें कौन सा अलंकार हो जाएगा। अगर हम इसके राइट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर जो भी राइट आंसर यमक दे रहा है वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अब ये यमक अलंकार यहाँ पर क्यों होगा? क्योंकि जहाँ शब्दों की आवृत्ति एक से अधिक बार हो और उसके अर्थ अलग अलग हों, जहाँ शब्दों की आवृत्ति एक से अधिक बार हो और उसके अर्थ अलग अलग हों तो वहाँ पर हमारा यमक अलंकार हो जाता है। जैसे इसका उदाहरण हम यही लेते हैं, तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है, तो यहाँ पर देखिए तीन बेर एक बार दिया है और तीन बेर दो बार दिया है, यानी कि यहाँ पर शब्दों की आवृत्ति एक से अधिक बार हुई है। और इन दोनों तीन बेर का अर्थ देखते हैं, प्रथम तीन बेर का अर्थ है यहाँ पर एक संख्या दी हुई है और दूसरा तीन बेर का अर्थ है हमारा समय से, तो यानी कि इन दोनों तीन बेर का अर्थ भी यहाँ पर अलग अलग है, यानी कि यहाँ पर हमारा यमक अलंकार हो जाएगा। तीन बेर खाती थी वो तीन बेर खाती है में हमारा यमक अलंकार हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है, जहाँ उपमेय का निषेध करके, जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप किया जाए वहाँ होता है रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, यमक अलंकार या उपमा अलंकार। चलिए बताइएगा यह डेफिनेशन किस अलंकार की है जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप किया जा जाए। इसका राइट आंसर जो भी ऑप्शन नंबर ए यानी कि रूपक दे रहा है वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। जहाँ उपमेय का निषेध करके उपमान का आरोप किया जाए वहाँ पर हमारा रूपक अलंकार होता है। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन हमसे कह रहा है, वा का उच्चारण स्थान है होष्ठ, दंत, दंतोष्ठ या कंठोष्ठ। ये बताएगा इसका वा का उच्चारण स्थान क्या है हमारा। अगर हम इसके ऑप्शंस को देख लेते हैं तो हमारा होष्ठ नहीं हो जाएगा, दंत भी नहीं होगा और कंठोष्ठ भी नहीं होगा। ऑप्शन बचता है हमारा दंतोष्ठ, यही राइट आंसर हो जाएगा। दंत प्लस होष्ठ, यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। वा का उच्चारण स्थान है दंत प्लस होष्ठ।
चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है, चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मड़े जाते, चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मड़े जाते, लोकोक्ति का अर्थ है। चलिए बताइएगा इस लोकोक्ति का क्या अर्थ है। कंजूसी करना, छोटा होकर बड़ा काम करना, सीमित साधनों से काम चलाना या सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते। सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते। चलिए बताइएगा इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर जो भी ऑप्शन नंबर डी यानी कि सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते दे रहा है, वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। चूहे के चाम से नगाड़े नहीं मड़े जाते यानी कि सीमित साधनों से बड़े काम नहीं होते। तो ये थे आज के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जो कि पिछली कई एग्जाम्स में पूछे गए हैं और इनका आने वाले एग्जाम्स में आने की बहुत ही ज़्यादा संभावना है। अगर आपने इसका पिछला पार्ट नहीं देखा है तो उसे भी देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। ऐसे ही मोर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल sagarbinge को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।